तो आप सभी का वेलकम है आज जो मैं टॉपिक लेकर आया हूं वो है गैस पेसर चाट के बारे में जिसमें 22 का 32 का एसी से रिलेटेट सारी गैस इसके बारे मैं आपको बाता हूंगा पेशर उसे पहले इंपोर्डेंट जो की पहला है डू नॉट मिक्स एनी गैस इसका मतलब यह कि है कि कुछ टेक्निशन कुछते हैं कि 410 में 32 मिला सकते है या 22 की जागा 32 जाल सकते है देखिए इसकी ऐसा बिल्कुल मत करिए जैसी की पार लिखा रहता है कॉमपेसर पे जो है वहीं डालिए दूसरा है वेक्यूम प्रोपर ली इसका मतलब यह हम कभी भी इसमेंटल करें इसके पार श्ट्रॉल करते हैं या नया मशीन करते हैं उसको वेक्यूम बराबर करें और पूरा माइनस 30 तक जाने दे और नेक्स टॉपिक है कि कोई भी गैस को टॉप अप ना करें वैसे तो किसी को नहीं करना चाहिए लेकिन फिर भी हम 22 को कर लेते हैं लेगिन 32 410 बहुत रिस्की गया से इसको टॉप अपना करें और आखरी मॉइंट जो है गैस चार्जिंग करते वक्त हमेशा गेज के साथ क्लैम मेटर ज़रूर लगाए एक टनका है देर टनका है उसके अंदर हमें सारी डिटिंग दिखाती है उस हिसाब से ही गैस चार्ज करें ओवर एंप्यार ना ले वो तो चलिए शुरू करते हैं यह देखिए यह हमारा गैस चार्ट है इसके अंदर आप देखेंगे उपर कॉलम बने हुए है रैक्मिजेशन में स्क्शन प्रेशर डिस्चार्ट प्रेशर स्टैंडिंग प्रेशर यह चार्ट कॉलम है उसके नीचे प्रेशर प्रेशर रहता है तरह देखेंगे लगबग अनलादा रहें इतना ही होता है फांतर रूपर नीचे हो जाए लेकिन अप्रॉप इसी के आशपर जाता है उसके तरह हम तेखिए नीचे 22 है उसके नीचे 410a है 407 है यह सारी गेसे के बारे में बादाया हुआ हुआ 134 आपको पता है फ्रेज में यूद होती है यह देखिए उसके सारा आपको दिया हुआ है यह एक अच्छी कॉपी में आपको फ्रेश कॉपी लास में लगाऊंगा इससे आप इसकी शॉट लेंके अपने पास से ओकर सकते है अगर आपको इसकी कॉपी चीए मुझे मेल नेक्स वीडियो में उपर आई बटन और डिस्पले पे वीडियो में जाएके थैंक यू